Hello friends, welcome to my channel learn geography. आज हम लोग atmosphere का second chapter structure of atmosphere पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट चैप्टर का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है कि स्ट्रक्चर कंपोजिशन ऑफ atmosphere क्या होता है, यानी वायुमंडल का संगठन। आज हम लोग वायुमंडल की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ atmosphere पढ़ेंगे। वायुमंडल की जो संरचना है यानी जो स्ट्रक्चर है उसको पढ़ने से पहले हम कुछ बातें अपने atmosphere के बारे में कर लेते हैं। हमारा atmosphere क्या है? ये जो हमारा अर्थ है, जो सोलर सिस्टम का एक प्लानट है, ये पूरे सोलर सिस्टम में अकेला ऐसा प्लानट है जिस पर खुद का atmosphere है और इस atmosphere के कारण ही इस अर्थ पर जो है पूरा इकोसिस्टम डेवलप हुआ है। आप और हम इसलिए जीवित हैं क्योंकि हमारे पास हमारा खुद का atmosphere है। Atmosphere डिफरेंट टाइप की गैसों का मिश्रण है और इसने पूरे अर्थ को चारों तरफ से घेरे हुए हैं। पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल होता है, गुरुत्वाकर्षण बल जो किसी भी चीज़ को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही जो atmosphere है वो हमारे अर्थ के साथ जुड़ा हुआ है। अब हम लोग आगे चलते हैं स्ट्रक्चर ऑफ atmosphere की तरफ। स्ट्रक्चर ऑफ atmosphere की बात करें तो हम लोग इसके अंदर पढ़ते हैं कि हमारे atmosphere में कितने लेयर्स पाए जाते हैं। हमारे atmosphere में मेन रूप से चार लेयर्स पाए जाते हैं। सबसे पहला है Troposphere, उसके बाद Stratosphere, उसके बाद Mesosphere, उसके बाद Thermosphere. तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं Troposphere से। यह हमारा जो अर्थ सरफेस है, इससे Troposphere, ये जो हमारा अर्थ है, किसी भी हाइट को मेज़र करने के लिए हम लोग सरफेस ऑफ अर्थ का हेल्प नहीं लेते, बल्कि हम लोग हम लोग सी लेवल से किसी भी ऊंचाई को मापते हैं। आपने जब ट्रेवल किया होगा ट्रेन से तो देखा होगा जो रेलवे स्टेशंस होते हैं और जो जंक्शंस होते हैं वहाँ पे जो बोर्ड लगा होता है उस पर रेलवे स्टेशन का नाम लिखा होता है और नीचे में साथ में एम एस एल लिखा होता है और उसके साथ कुछ नंबर्स लिखे होते हैं। ये जो एम एस एल होता है इसका मतलब होता है मीटर फ्रॉम सी लेवल, यानी आप जिस स्टेशन पर या जिस जंक्शन पर हैं उसकी हाइट समुद्री समुद्र तल से कितनी है।
तो यहाँ पर भी जो हाइट लिखी हुई है वो सी लेवल से लिखी हुई है। सात से सत्रह किलोमीटर Troposphere की ऊंचाई बताई गई है। सात किलोमीटर ये पोल पर इसकी ऊंचाई है, जबकि सत्रह यानी सेवनटीन किलोमीटर इसकी हाइट जो है वो इक्वेटर पर है। Troposphere वर्ड जो है उसका सबसे पहले प्रयोग यानी इस Troposphere लेयर का नाम टिजरेंस डिबोर्ट नाम के व्यक्ति ने इसका नामकरण किया था। Troposphere जो है वो ट्रोपाज से बना है, ट्रोपोज से बना है। ट्रोपोज क्या है? वो एक ग्रीक भाषा का एक वर्ड है जिसका मतलब होता है मिक्सिंग, मिश्रण या फिर विक्षोभ, टर्बुलेंस। इसी कारण Troposphere को विक्षोभ मंडल भी कहा जाता है। Troposphere में कई बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारे अर्थ के ऊपर जितने तरह के इवेपोरेशन यानी वाष्पीकरण की घटना होती है या फिर संघनन की घटना होती है, कन्वेक्शन, वो सब Troposphere में ही घटित होती है। जैसे फॉग, डिफरेंट टाइप के क्लाउड्स, ओला, हिमवृष्टि, जलवृष्टि, इसके अलावा बिजली का कड़कना, बादल का गरजना, साइक्लोन्स, टॉर्नेडो, हैरिकेन, टाइफून, ये सब के सब Troposphere में ही घटित होते हैं। इसकी एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ तापमान ऊंचाई के साथ डिक्रीज़ होता है, यानी कि घटता जाता है, जिसको जहाँ जिसे हम सामान्य ताप पतन दर कहते हैं। प्रति एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पर अगर हम जाते हैं, प्रति क्या है, एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पर तापमान 6.5 डिग्री सेल्सियस की दर से डिक्रीज़ करता है। कैसे? 6.5 डिग्री सेल्सियस के रेट से डिक्रीज़ करता है, जिसे normal lapse rate कहते हैं। और ये टेम्परेचर डिक्रीज़ करते करते trpopause, जो कि Troposphere की अंतिम सीमा है, वहाँ पहुंचकर माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। इसी कारण Troposphere को हम लोग परिवर्तन मंडल भी कहते हैं, यानी चेंज होने वाला, क्योंकि यहाँ हाइट के साथ जैसे जैसे एल्टीट्यूड ऊंचाई बढ़ती जाती है टेम्परेचर डिक्रीज़ होता है। इसके अलावा जो हमारे atmosphere में, हमने पिछले क्लास में बताया था कि हमारे atmosphere के निचले हिस्से में वाटर वेपर एरोसॉल भी मिलते हैं। तो ये जो वाटर वेपर एरोसॉल है होते हैं, इनकी मात्रा जो होती है ये भी ऊंचाई के साथ चेंजिंग आती जाती है, इसलिए इसको हम लोग परिवर्तन मंडल भी कहते हैं।
नेक्स्ट है कि Troposphere जहाँ पर ख़त्म होता है और Stratosphere जहाँ से स्टार्ट होता है, इन दोनों के बीच में एक पतली सी लेयर पाई जाती है जो कि Troposphere की अंतिम सीमा यानी लास्ट बाउंड्री होती है, उसे trpopopause कहते हैं। क्वेश्चन यहाँ से भी बनते हैं एग्जामिनेशन के लिए कि trpopopause क्या है। तो trpopopause जो है वो Troposphere की अंतिम सीमा है, लास्ट बाउंड्री है, जो Stratosphere और Troposphere को एक दूसरे से अलग करती है। नेक्स्ट है हमारा Stratosphere. Stratosphere क्या है? Second layer of the atmosphere है। Stratosphere की बात करें तो इसको हिंदी में समताप मंडल कहते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हम इस शब्द का शब्द विच्छेद कर देते हैं तो समताप यानी जिसमें ता-, ताप जो है वो समान होता है। Troposphere में तापमान क्या होता है? डिक्रीज होता है, घटता जाता है, लेकिन ताप मंडल यानी Stratosphere में तापमान रुक जाता है, यानी कि आइसोथर्मल होता है, ना बढ़ता है ना घटता है। लेकिन अभी कुछ विद्वान जो है, स्कॉलर्स मानते हैं कि ऐसा नहीं है, कुछ कुछ जगह पर कुछ ऊंचाई पर Stratosphere में टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है, कहीं इंक्रीज होता है। Stratosphere की जो हाइट बताई गई है वो है 50 किलोमीटर तक। इसकी ऊंचाई कितनी है? 50 किलोमीटर तक। Stratosphere की जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि Stratosphere के निचले हिस्से में ओ थ्री यानी एक ozone gas पाई जाती है। इस ozone gas के कारण ही यहाँ एक ozone layer मिलती है, जहाँ सबसे अधिक मात्रा में यानी बहुत बड़ी मात्रा में, बहुत बड़ी क्वांटिटी में क्या होता है कि ozone gas मिलती है, जिसकी ऊंचाई 25 से 30 किलोमीटर के बीच बताई गई है। ozone gas क्या है? दरअसल ओजोन जो है हमारे वायुमंडल का एक प्रमुख गैस है, जिसकी मात्रा तो हमारे वायुमंडल में बहुत कम है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये जो सन है, सन से आने वाली जो रेज़ होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज़, जब ये अर्थ की तरफ आती हैं तो इसमें बहुत सारे घातक किरणें यानी नुकसानदेह किरणें होती हैं। तो ये जो ozone layer है, ozone gas वाली ये जो ozone layer है वो क्या करती है, इसको सोख लेती है, छन्नी की तरह छान देती है। कैसे हम लोग चाय छानने के लिए चाय छन्ना यूज़ करते हैं, फ्रेश चाय ले लेते हैं और चाय की पत्ती को फेंक देते हैं, ठीक वैसा ही ये फ़िल्टर का काम करता है। ये क्या करता है कि घातक किरणों को छान के वापस कर देता है और बिल्कुल फ्रेश जो हमारे काम के लिए, जो हमारे हेल्थ के लिए जो फ़ायदेमंद रेज होती है अल्ट्रावायलेट, उसी को अर्थ पर भेजता है।
लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में क्या है कि हम ही लोग कुछ इस तरह का काम कर रहे हैं कि हमारी ozone layer जो है वो उसमें छेद हो गया है। इसके कारण घातक किरण जो है वो अर्थ पर पहुंच रही है। आप देखते होंगे कि आजकल बहुत सारे छोटे बच्चों में और कम उम्र के जो लोग हैं उनमें मोतियाबिंद की बीमारी हो रही है, डिफरेंट टाइप के स्किन डिजीजेज यानी स्किन कैंसर हो रहा है। इसका सबसे बड़ा रीज़न बताया जाता है कि ozone layer में छेद का होना है। Stratosphere की एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि Stratosphere के निचले हिस्से में एक टाइप का क्लाउड्स नज़र आता है, जो है उसको कहते हैं mother of pearl cloud. उसका नाम क्या है? mother of pearl cloud, जिसे नेक्रियास भी कहते हैं। ऐसे तो मुख्य तौर पर मेनली जो क्लाउड्स होते हैं, डिफरेंट टाइप के क्लाउड्स होते हैं, वो सब के सब Troposphere में मिलते हैं, लेकिन कुछ ऐसे क्लाउड्स हैं जो Stratosphere में, कुछ Mesosphere में भी कभी-कभी दिखाई देते हैं, नॉट ऑलवेज, वो कभी-कभी दिखाई देते हैं। ये जो Stratosphere है इसकी खोज 1902 ईस्वी में, इसकी खोज, ये जो लेयर है इसकी खोज 1902 ईस्वी में टिजरेंस टीबोर्ट ने की थी। Stratosphere की जहाँ ऊपरी सीमा ख़त्म होती है उसे stratopause कहते हैं। यहाँ आकर Stratosphere ख़त्म हो जाता है और Mesosphere स्टार्ट हो जाता है। Mesosphere को मध्यमंडल भी कहा जाता है। Mesosphere की जो ऊंचाई बताई गई है वो 50 से 80 किलोमीटर है। और यहाँ भी क्या होता है कि ऊंचाई के साथ जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है तापमान डिक्रीज करता है, यानी कि तापमान गिरता जाता है, घटता जाता है। यहाँ तक कि Mesosphere पर पहुंचकर, Mesosphere की जो लास्ट सीमा मेसोपॉज है वहाँ पर पहुंचकर तापमान माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस हो जाता है। Mesosphere की जो एक इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि यहाँ भी एक टाइप का क्लाउड नज़र आता है जिसे नॉक्टिलूसेंट क्लाउड कहते हैं। उसका नाम है नॉक्टिलूसेंट क्लाउड। ये नॉक्टिलूसेंट क्लाउड जो है वो पोल पर नज़र आता है, नॉर्थ और साउथ पोल पर। नेक्स्ट है Thermosphere. Thermosphere की बात करें तो इसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है ionosphere और लास्ट है वो एक्सोस्फीयर। ionosphere जो है, जो ये इसकी इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इसमें रेडियो रेडियो फ्रीक्वेंसी को सोखने वाली और उसको वापस करने वाली वेव मौजूद होती है। डी, ई, एफ और जी, इसमें चार तरह के लेयर्स पाए जाते हैं। ionosphere जिसको आयन मंडल भी कहते हैं, इसमें चार तरह के लेयर्स पाए जाते हैं, D, E, F and G.
जिसमें से ई जो लेयर है इसको केनली हेवीसाइड लेयर भी कहते हैं। ये याद रखने की बात है। इसको ई को क्या कहते हैं? Kenley Heaviside layer. F layer जो है इसको एप्लीटॉन लेयर के नाम से भी पुकारा जाता है। एफ लेयर को एप्लीटॉन लेयर के नाम से भी पुकारा जाता है। ionosphere में aurora borialis और aurora australis के नाम की दो घटना होती है। ये दरअसल आकाश में दिखने वाला एक तरह की आतिशबाजी के जैसा नज़र आता है। नॉर्थ और साउथ पोल के नज़दीक में जो कंट्रीज़ हैं वहाँ से इसे आधी रात में देखा जा सकता है। aurora australis और aurora borialis को उत्तरी ज्योति ध्रुव के नाम से और दक्षिणी ज्योति ध्रुव के नाम से भी, या फिर उत्तरी ध्रुव प्रकाश और दक्षिणी ध्रुव प्रकाश के नाम से भी जाना जाता है। ionosphere का काम क्या है कि अर्थ से जो रेडियो फ्रीक्वेंसी भेजी जाती है उसमें लो फ्रीक्वेंसी, मीडियम फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी होती है। तो ये ionosphere जो है इसमें चुंबक की शक्ति होती है। ये अर्थ से जाने वाली जो रेडियो फ्रीक्वेंसी होती है उसमें कुछ को सोख लेता है और कुछ को वापस रिफ्लेक्ट कर देता है, इसलिए इसका इम्पोर्टेंट बहुत ही ज़्यादा है। इसकी ऊंचाई जो है 80 से 650 किलोमीटर पूरी Thermosphere की ऊंचाई बताई जाती है। इसके बाद आता है हमारा एग्जॉस्फेयर। एग्जॉस्फेयर क्या है एक्चुअली में कि यहाँ पे हवा बिल्कुल फैल के हल्की हो जाती है, गैसों का जो रेशियो है वो अनुपात है वो बहुत कम हो जाता है, एयर प्रेशर बिल्कुल कम हो जाता है और टेम्परेचर फिर इंक्रीज करते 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 1700 डिग्री सेल्सियस यानी 1700 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। और यहाँ कैसा देखने में महसूस होता है जैसे कि नेबुला। लेकिन इसकी सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर, अगर पॉसिबल हो और आप स्पेसशिप में हो और एग्जॉस्फेयर के पास हो और अपना हाथ बाहर कीजिएगा तो ये 1700 डिग्री टेम्परेचर भी आपका हाथ फील नहीं कर पाएगा, बिकॉज कि यहाँ पर हवा बिल्कुल हल्की और विरल हो जाती है, बिल्कुल फैली हुई हो जाती है। और ये, ये जो टेम्परेचर होता है इसको आप थर्मामीटर में भी नहीं मेज़र कर सकें। जो थर्मामीटर हम लोग अर्थ पे यूज़ करते हैं उसको यहाँ मेज़र नहीं किया जा सकता। हवा के हल्की होने की वजह से ये 1700 डिग्री टेम्परेचर भी आपका हाथ फील नहीं कर सकता। तो अभी हम लोगों ने इसको समझा स्ट्रक्चर ऑफ atmosphere पे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी NET के एग्जामिनेशन की। कुछ मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देती हूँ। क्वेश्चन इस टाइप से आते हैं कि Troposphere Stratosphere के बीच में कौन सी परत पाई जाती है, trpopopause. क्वेश्चन ये भी आते हैं कि Stratosphere में के निचले परत में यानी Stratosphere के सबसे निचले लेयर में कौन सा क्लाउड्स देखा जाता है, यानी mother of pearl cloud.
क्वेश्चन ये भी आते हैं कि ozone layer यानी कि कितनी ऊंचाई पर Stratosphere या फिर हमारे atmosphere में कितनी ऊंचाई पर सबसे अधिक ozone gas की मात्रा पाई जाती है। 25 से 30 किलोमीटर, इसके ऑप्शन चेंज होते हैं, कभी 25 किलोमीटर कभी 30 किलोमीटर, लेकिन उसके ही बीच में रहता है। और ये भी कि सामान्य ताप पतन कितना होता है, यानी normal lapse rate जो होता है वो क्या होता है, तो 6.5 डिग्री सेल्सियस प्रति 1000 मीटर। आई होप कि आप लोग स्ट्रक्चर ऑफ atmosphere समझ गए होंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।